प्लस वन क्लास बेटे थर्टीन सी एक्सरसाइज का फिफ्थ क्वेश्चन करवा रही हूँ आपको। Limit x tends to zero five की power x minus one upon root four plus x minus two. देखो, जब भी किसी क्वेश्चन में रूट आता है तो सबसे पहला काम हमारा होता है रूट को खत्म करना। मीन्स रैशनलाइज करते हैं। Limit x tends to zero five की power x minus one upon root four plus x minus two. तो रैशनलाइज करेंगे, यहाँ माइनस है तो हम प्लस से करेंगे। Root four plus x plus two upon root four plus x plus two. अब ये हमारे पास आ गया limit x tends to zero, ये फाइव की पावर एक्स माइनस वन, इसको हम ब्रैकेट में ही रख लेते हैं क्योंकि अगला भी है हमारे साथ, इसी के साथ मल्टीप्लाई होगा। Root four plus x plus two upon, नीचे देखो a minus b, a plus b, a square minus b square, a square root four plus x का square minus b square two का स्क्वायर। रूट और स्क्वायर आपस में कैंसिल हो गए और ये हमारे पास बना limit x tends to one, five की power x minus one root four plus x plus two upon, नीचे देखिए यहाँ खोलोगे four plus x minus two का स्क्वायर कितना आया फोर, फोर से four cancel. Limit x tends to one, ये हमारे पास बना फाइव की पावर एक्स माइनस वन, अब एक्स ही बचेगा वो इसके नीचे लिख लेते हैं ताकि फॉर्मूला बन जाए। बाकी लिमिट इसके साथ जितनी मर्जी आप ब्रेक कर सकते हो, किसी अलग अलग करोगे टर्म्स को तो किसी भी टर्म हो, कोई भी टर्म हो तो उसके साथ अलग से लिमिट लिख देनी। एक्स टेंड्स टू हमारे पास जीरो है यहाँ पर, x tends to zero now, तो ये बचा root four plus x plus two. ये देखिए किसका फॉर्मूला बना, लॉग फाइव का, क्योंकि कांस्टेंट यहाँ पर फाइव है, ए की power x minus one upon x into यहाँ पर एक्स की लिमिट पुट कर दो रूट फोर माइनस टू, ये हमारे पास आ गया लॉग फाइव इंटू फोर में से यहाँ प्लस टू था, फोर में से फोर का रूट किया तो कितना हुआ टू प्लस टू, मीन्स ये हमारे पास आया फोर, फोर लॉग फाइव, ये इसका आंसर हुआ। नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन है limit x tends to zero, three की पावर एक्स प्लस थ्री की minus x minus two upon x square. पहले तो जो थ्री की माइनस एक्स है इसको पॉजिटिव करते हैं, limit x tends to zero, three की power x plus one upon, इसको नीचे ले आते हैं पॉजिटिव बना देते हैं, minus two upon x square. अब हम इसका एलसीएम लेंगे, पहले तो limit x tends to zero as it is, जब इसका एलसीएम लिया थ्री की पावर एक्स आ गया, ये इधर जाएगा, ये बनेगा थ्री की पावर एक्स का whole square plus one as it is, फिर माइनस ये थ्री की पावर एक्स इधर चल गया, टू इंटू थ्री की power x upon x square. X square के नीचे कुछ नहीं है तो हम वन ले लेते हैं, ऊपर जाके ये उल्टा हो जाएगा, वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो जाएगा।
ये बना limit x tends to zero three की पावर एक्स का square plus one minus two into three की पावर एक्स अपॉन थ्री की power x into x square upon one ऊपर जाके मल्टीप्लाई होगा और उल्टा हो जाएगा। अब देखिए ये बनता है ए मानो इसको ए मानो a square plus b square minus two a b means a minus b का होल स्क्वायर। ए कितना है? थ्री ए की power x minus b b कितना है? वन, उसका स्क्वायर अपॉन थ्री की पावर एक्स इंटू साथ में एक्स स्क्वायर। अब देखो इस स्क्वायर है तो स्क्वायर वाले इकट्ठे लिखते हैं, इसको अलग कर देते हैं। Limit x tends to zero, ये आ गया वन अपॉन, इन दोनों को इकट्ठा करना होगा, थ्री की पावर एक्स माइनस वन का square upon x square into limit x tends to zero, ऊपर सारा लिख लिया तो वन बचा और नीचे सिर्फ थ्री की पावर एक्स। अब देखिए ये इसका होल स्क्वायर इकट्ठा कर लेते हैं, limit x tends to zero, three की power x minus one upon x का होल स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर आ गया इंटू ये यहाँ पे एक्स को जीरो करो, थ्री की पावर जीरो मीन्स वन, तो ये बना, देखो फॉर्मूला किसका बनता है, लॉग थ्री का whole square into one upon one, means ये क्या बना, लॉग थ्री का होल स्क्वायर। ये नेक्स्ट हमारे पास ये कंप्लीट हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारे पास है evaluate limit x tends to zero a की पावर एक्स प्लस बी की पावर एक्स प्लस सी की power x minus three upon x. अब इसे करना है, देखो यहाँ ए की पावर एक्स माइनस वन चाहिए, इसके साथ भी माइनस वन चाहिए, इसके साथ भी माइनस वन चाहिए, इसके साथ भी माइनस वन, मतलब तीन माइनस वन चाहिए। तो इस थ्री को मैं ब्रेक कर देती हूँ, हर एक के साथ माइनस वन लिख देती हूँ। Limit x tends to zero, a की power x minus one plus b की power x minus one plus c की पावर एक्स माइनस वन। देखो minus one minus one minus two हो गया, minus two minus one minus three हो गया अपॉन एक्स। अब आप अलग अलग कर लो, limit x tends to zero, a की power x minus one upon x plus, अब लिमिट इससे अलग से ले लो इन सबके साथ, बी की power x minus one upon x plus limit x tends to zero, c की power x minus one upon x. ये फॉर्मूला बना लॉग ए का, ये बना दूसरा लॉग बी का, और ये तीसरा बना लॉग सी का। अब देखो प्लस हो रहे हैं, जब प्लस होते हैं लॉग अलग अलग तो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये क्या होगा, लॉग एम इंटू एन था, m into n into p, कुछ भी मान लो, ये तीनों मल्टीप्लाई है तो इन जब लॉग अलग अलग लेंगे तो सबका प्लस हो जाएगा। बस ये दैट्स ऑल, इसका आंसर यही था।